Good morning children, कक्षा 5 में गुजराती के पिरियड में हम मिल रहे हैं आगे की क्लास में हमने गुजराती स्वाध्यकुथी पाठ पाच अपनी पुरुत्वी बचावो मारा लाडूने पर उसमें हमने पेद नंबर 53 तक किया हुआ था आज हम पेद नंबर 54 से आगे सिखेंगे Question number 16 नीचे ना शब्दों माटे ना गुजराती शब्दों लखो अने कोई पन एक शब्देनों उप्योग करीने वाक्य बनावो गुजराती की किताब में भी ये प्रेश्न हम सिख चुके है अगर आपको वहां पर कोई आंसर नहीं आ रहा तो आप यहां से देखकर लिख सकते हैं वी यानि अमे आपने और उसका एक वाक्य बनाया हुआ है आपने सव विद्यार्थियों छिये दुसरा है सेव यानि की बच्चावुवू, साचवुवू, संगर्वू और उसका वाक्य है पाणी खुब किंती छे, तेने बच्चावुवू जोहिये थर्ड है अर्थ, प्रुथ्वी धरा, धर्ती, मांटी और उसका वाक्य है आपने धर्ती पर रहिए छिये चोथा है वाटर, वाटर यानि पाणी जल, नीर, वारी और उसका वाक्य है हम्मेशा चोखु, पाणी, पीवु जोईए फिफ्थ है एनर्जी यानिकी जोर, बल, शक्ती, जुस्सो और उसका वाक्य है पूरी शक्तीनों उप्योग करीने काम करू सिख्थ है इलेक्ट्रिसिटी यानिकी वीज, विजली, विद्यूत विजली, पाणी, माथी, उत्पन, करी शकाई छे और सेवन्थ है गोड, भगवान, इश्वर, प्रभू, परमात्मा भगवान सवनू, सारू करे छे त्यार पसी जुओ, सामबडवामा एक सर्खा लागता एक शब्दना बे अलग-अलग अर्थतता होई छे ते लखो, ये भी हम किताब में सिख चुके हैं, फिर भी यहाँ पर एक बार देख लेते हैं वन यानि एक, वन यानि जंगल, सर यानि साहेब अनि सर यानि सरोवर मग यानि नानो प्यालो अनि मग एक प्रकारनू कठोल जग, तो पाणी नो जग अनि जग यानि जगत दुनिया अर्थ, प्रुथ्वी और उसका अर्थ है एक अर्थ मतलब आपने कोई पन वस्तुनो मिनिंग समझावे, ये पन अर्थ कहिये छिए मीट यानि मलो और मीट यानि नजर वेर यानि क्या अनि वेर यानि दुश्मनावट शत्रोता गम यानि गुंदर और दुसरा गम यानि की गती समझ शोक मोर, इंगलीश मा मोर एकले वधारे यानि गुजरती मा मोर एकले एक रुपाळू पंकी मोल यानि तल अनि मोल एकले के मुल्य पाक बॉल यानी दडो अने बॉल एटले शब्द वचन आई यानी आँख ने गुजरातीमा आई एटले माँ अथ्वा माता मम्मिने आई कहवाई अवर यानी अमारू ने गुजरातीमा अवर एटले के बीजू इतर आगे देखे अपेज नंबर 55 निचे नो फक्रोवांचो निचे लिटी दोरेल शब्दो कोना माटे वप्राया छे ते लखो ये पेरेग्राफ भी हम किताब में सिख चुके हैं रमेश भाईये तेमना बाळको अमू अने अनू माटे हल्वानो एक टुकडो खरीद्यो तेमने ते बनने माटे तेने बे सर्खा भागमा वेच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् हवे जू प्रश्ण नमबर 10, नाम ने स्थाने काउस मांधि योग्य शब्द मुकी खाली जग्या पुरो अने नाम पर लीटी करों जो नाम है उसकी जगह उस पर हमें लिटी करना है और उसकी जगह ब्रेकेट्स में से योग्य शब्द चुन कर हमें वहाँ पर लिखना है पहला है राजेश है कहियो के राजेश ने के मने भूख लागी छे तो राजेश ने ने पंशु आऊँशे मने बिजू मुन्नाये के मुन्नाने पोताने चीम्टो भर्यों मतलब मुन्नाये पोताने चीम्टो भर्यों प्रिजू राजेश है मन्त भाई ने कहियो के है मन्त भाई ने एटले के तेमने समझ पड़ी गई चौथू, एक वार राजेश पडोश मा जानकी साथे रमवा गयो जानकी के ते राजेश नी के ते नी पाकी दोस्त तो ते ते नी पाकी दोस्त पाचमू, जयंत भाई ये जयंत भाई नी के तेम नी तो तेम नी पत्नी ने कहिऊ हवे 11th question कौंस मा धी योग्य शब्द वड़े खाली जग्या पूरो चलिए हम खाली जग्या देखते हैं सबसे पहला है खाली जग्या बहु प्रमाणी खतो ते, एक मुठी चणा तो खाली जग्या पासे छे मारी, खाली जग्या तमा कू पीतो न थी खाली जग्या जरा काम हतु आपनु आ घर खाली जग्या फावे छेके नहीं तमने मिनी आजे खाली जग्या वेला जागी गई तु छोटु आवू करवू खाली जग्या माटे सारू न कहवाई तारा खाली जग्या पुता ना पग पर हडवे थी टपली मारी एने शाबाश बेटा शाबाश खाली जग्या जरूर कुद का लगाविश तू चलिए आगे देखे पेड नमबर 56 नीचे ना वाक्यों ध्यान्ती वाचो अर्थसफर बनावो अने सुधारिने फरी थी लगो ये सबी क्वेश्चिन हम किताब में देख चुके हैं यहाँ पर हम डिस्कस नहीं करेंगे एक बार पढ़ कर उसे समध लेते हैं सबसे पहला है चौकमा लाल्या कुत्रानी चौकी हती दुसरा लाडू नवाई पामी जोई रहयो हतो तिसरा ए तिचोरीनू बारणू केम देखातू नथी चोथा परियावरणनों पाठ हतो अने हती पाँचमी कक्षा पाच्वा कुसुम लल्लूने शोती शोती भुपु दादाने घरे पहुँचिये चठा लाडूनी जात्रा ब्रामर्ना पेटमा जयी पूरी थै सेवन्थ हुँ परवाना वगर कोईने जात्राये जवा देतो न थी अपने लिखा होगा बच्चो यहाँ पर कि अगर सही से शब्द हम नहीं लिखेंगे शब्दों को तोड़ फोड़ कर एक दुसरे के साथ जोड़ कर लिखेंगे तो उसका कोई और्थ कोई मिनिंग नहीं निकल रहा है सो गुजराती में यह इंग्लिश में जी कोई भी लेंग्वेज में हम लिखें तो शब्दों को सही क्रम में सही तरह से लिखना बहुत जरूरी है केशन नमबर थर्टिन आपेल शब्द शमोहो माटे एक एक शब्द लखो मोट्टो थाड यानिकी कतरोड कदर करी जाने तेवू कदरदान पहाडनी मोटी बखोल गुफा पीठ पाचल करेली निंदा चुगली गर आगरनी खुल्ली जग्या चौक तीर्थोनी मुसाफरिये जवूते जात्रा चली आगे देखे पैद नमबर 57 जात्रा करवा जनार जात्राळू किम्ती सामान राखवानी लोखंडनी मोटी पेटी ती जोरी बक्ती बावती जोवूते दर्शन राजानो लेखित हुकम परवानू पेटनो जुलतो भाग फांद गली पोष्टिक वांगी मिष्टान खेतर के गामनी हद सीन जेनी जोड नहीं ते वू अजोड उसके नीजे फर्टी नमर का क्वेश्यन नीचे ना शब्दोना समानार थी शब्दे लखो समानार थी शब्द यानि की similar word उसी शब्द को दूसरे कौनसे नाम से हम पैचान सकते हैं उसका दूसरा कौनसा नाम है उसे समान अर्थी शब्द कहते हैं किल्लो यानि की कोट दूर्ग चबरडा यानि गुटाळा धूल बेगो जमिन्दुस्त परवानो चूट लाडवो मान आदर सन्मान रस्तो मार्ग रक्षा बच्चाव उसके बाद कोठी वखार डूंगर पहाड परवत नवाई आश्चर्य अच्चरज लाफो तमाचो जात्रा यात्रा आखो नयन पाणी जल अथ्वानीर मत अभीप्राय घाट ओवारो जाडू सावरणी समज सूज चुगली निंदा चाडी नदी सरीता बारणू द्वार शिक्षप साहेब अने सहेज तो जरा लगीर चलिए आगे देखिए पेजन नमबर 15 नीचे ना शब्दो ना विरुद्धर्थी शब्द आपो विरोधी शब्द यानि एंटोनिम्स वर्ड्स जो उसके विरोधी होते हैं वो जैसे की दीन, रात, छोटा, मोटा, जाडा, पतला इसे हम विरोधी शब्द कहते हैं ऐसे गुजराती में भी होते हैं मान, अपमान, दोस्त, दुश्मन, नवु, जुनु, जाडो, पातलो आनद, शोक, दीने, जरप्थी, शुद्ध, अशुद्ध, दीला, फीट, पहली, छल्ली, गम्तु, अनगम्तु, समझ, गेर, समझ, मोटा, नाना उसके बाद, केशे नमबर 16 निचेना शब्दोनी साची, जुद्ध लखो, जुद्ध यानि की उसे सही तरह से हमें कैसे लिखना है उसे हम जुद्ध कहेंगे तो चुगली, देखिया यह सब आपको अच्छे से देखना है कि कहा पर कैसे लिखना है ये चुगली गलत है, जो डार कक्षर में दिया है, वो सही है, किलो, फल्यू, रुवाब, बलून, मच्छर, खुशाली, उंबरो, जात्राडू, उंची, नीची, बॉडी गार्ड, मिजाज, कुत्रो, ब्रामाण, और तिजोरी, देखे पेज नंबर 58, आगे है, मिश्टान, सिक्षक, गाठिया, उगडी, ब्रमाण, वाटरबेग, परियावराण, दातिया, अब थे, वेश्ट नंबर 17, नीचेना रुटी प्रयोगोना अर्थ आपी वाक्यमा प्रयोग करो, अब हम, जो रुटी प्रयोग है, उसके अर्थ देकर वाक्यमें प्रयोग करना है, मिजा थाई जवू, मार्थी नीचे पड़ी जवू, किसीको हम मारे और वो नीचे गिल जए, उसे धूल बेगा थाई जवू, एवू कहवाई, तो पोलीस ना मार्थी चोर धूल बेगो थाई गयो, तीसरा, जीब लबलब थवी, खावानू खुब मान थवू, रस बस लाडून जोई ने वागनी जीब लबलब थवा लागी, हक्का बक्का थाई जवू, यानिकी गभराई जवू, परिक्षामा चोरी करता पकड़ाई जता वित्यार्थी हक्का बक्का थाई गयो, वेशन नमबर 18, सेवद अर्थ विशे 5 के 7 वाक्य लखो, चलिए, सेवद अर्थ विरिते बचावी शकीशू, अपने पाणी नो बगाड करीशू नहीं, आपने विजली नो जरूर पूर्थ उप्योग करीशू, अपने स्वच्छता राखीशू, जया त्या गंदकी करीशू नहीं, व्रोक्ष छोडने नुक्षान करीशू नहीं, पशु पंखीने अथनी वाद करीशू, तो इस तरह हम सेवद अर्थ के विशई में आप लिख सकते हो, अगर आपको इससे ज्यादा कुछ आ रहा है, तो आप आगे भी कुछ न कुछ लिख सकते हैं, आपने पाठ पड़ा, उसमें से जो नए शब्द आपको लगे हो, वो यहाँ पर लिखिये, और उसे याद करना है, बड़ाबर है, तो आज हम पेज नंबर 54 से 58 तब सिख चुके हैं, उस पर आपको अच्छे अक्सरों से लिखना है,